हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel monitor Sandeep Pal में। आज हम आपको बताएंगे भारत के सभी राज्यों के बारे में कि उनका गठन कब हुआ था और उनकी राजधानी कहाँ है। ये जानकारी बहुत ही आपके लिए महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि आप जिस राज्य में रह रहे हैं और आपको ये पता नहीं होगा कि उस राज्य का गठन कब हुआ था। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। वीडियो देखने के बाद बाद में कमेंट में ये ज़रूर बताएं कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला राज्य पहला राज्य आपका आंध्र प्रदेश, जिसकी राजधानी अमरावती है। पहले इसकी राजधानी हैदराबाद थी। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसका गठन हुआ है। दूसरा राज्य आपका अरुणाचल प्रदेश, जिसकी राजधानी ईटानगर है और इसका जो गठन है वो 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को हुआ था। इसके बाद तीसरा राज्य आपका है वो है असम, जिसकी राजधानी दिसपुर है और इसका जो गठन है वो 26 जनवरी 1950 को हुआ था। इसका चौथा राज्य आपका है बिहार, जिसकी राजधानी पटना है और इसका गठन 26 जनवरी 1950 को हुआ था। आपका पांचवा राज्य है वो छत्तीसगढ़, जो कि मध्य प्रदेश से टूटकर बना है, जो कि 1 नवंबर 2000 को टूटा था, जिसकी राजधानी रायपुर है। छठवां राज्य गोवा, जिसकी राजधानी पणजी है और जो 30 मई उन्नीस सौ सतासी को गठन हुआ इसका। सातवां राज्य गुजरात, जिसकी राजधानी गांधीनगर है और इसका गठन 1 मई 1960 को हुआ था। आठवां राज्य आपका हरियाणा, जिसकी राजधानी चंडीगढ़ है, इसका गठन 1 नवंबर उन्नीस सौ को हुआ था। नौवां राज्य आपका हिमाचल प्रदेश, जिसकी राजधानी शिमला है, इसका गठन 5 जनवरी 1971 को हुआ था। दसवां राज्य है झारखंड, जो कि बिहार से टूटकर बना था 2002 2000 में 15 नवंबर 2000 को, जिसकी राजधानी रांची है। ग्यारहवें नंबर का राज्य है कर्नाटक, जिसकी राजधानी बेंगलुरु है, जो कि उन्नीस सौ छप्पन को राज्य बना। इसके बाद में बारहवें नंबर का राज्य है वो आपका केरल, जिसकी राजधानी तिरुवनंतपुरम है और ये एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्य बना। इसके बाद में तेरहवें नंबर का राज्य है वो है मध्य प्रदेश, जिसकी राजधानी भोपाल है, ये एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्य बना। चौदहवें नंबर का राज्य है वो है महाराष्ट्र, जिसकी राजधानी मुंबई है, ये एक मई 1960 को इसका गठन हुआ। पंद्रहवां राज्य आपका है वो है आपका मणिपुर, जिसकी राजधानी इम्फाल है और इसका गठन जो है वो हुआ 21 जनवरी 1972 को। इसका जो नेक्स्ट राज्य है सोलहवें नंबर वो है मेघालय, जिसकी राजधानी शिलांग है और ये 21 जनवरी 1972 को इसका गठन हुआ है। जो सत्तरवां राज्य है वो है मिजोरम, जिसकी राजधानी आइजोल है। इसका गठन 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को हुआ है। अठारहवां राज्य है वो है नागालैंड, जिसकी राजधानी कोहिमा है और इसका गठन 1 दिसंबर उन्नीस को हुआ। उन्नीसवां राज्य आपका वो है उड़ीसा, जिसकी राजधानी भुवनेश्वर है। इसका गठन 26 जनवरी 1950 को हुआ। उसके बाद में बीसवां राज्य है वो है आपका पंजाब, जिसकी राजधानी चंडीगढ़ है, जिसका गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ। इसके बाद में अगला राज्य आपका है वो है राजस्थान, जिसकी राजधानी जयपुर है, जो कि 1 नवंबर 1956 को बना राज्य। इसके बाद में बाईसवां राज्य वो है सिक्किम, जिसकी राजधानी गंगटोक है, जो कि 16 मई 1975 को राज्य बना। इसके बाद में तेईसवां राज्य तमिलनाडु, जिसकी राजधानी चेन्नई है, इसका गठन 26 जनवरी 1950 को हुआ। इसके बाद में चौबीसवां राज्य आपका जो है वो है आपका Telangana, जिसकी राजधानी हैदराबाद है, जो कि 2 जून 2014 को राज्य बना। इसके बाद में पच्चीसवां राज्य है वो है त्रिपुरा, जिसकी राजधानी अगरतला है, जो कि 21 जनवरी 1972 को राज्य बना। इसके बाद में छब्बीसवां राज्य है वो है Uttar Pradesh, जिसकी राजधानी लखनऊ है और ये 26 जनवरी 1950 को राज्य बना। इसके बाद में सत्ताईसवां राज्य वो है उत्तराखंड, जिसकी राजधानी देहरादून है और ये 9 नवंबर 2000 को राज्य बना। इसके बाद में अट्ठाईसवां राज्य है वो पश्चिम बंगाल, जिसकी राजधानी कोलकाता है, जो कि 1 नवंबर 1956 को राज्य बना। अगर आप लोगों को जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, जिससे कि वो लोग भी जानकारी हासिल कर पाएँ। और साथ ही साथ में हमें ये भी बताएं कि आप किस राज्य से हैं, उसका नाम कमेंट में ज़रूर लिखें। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।